अगर आप CS Executive CS Professional Program में हो आपको December में एक्जाम देना तो इसमें आपके लिए तीन इंपडर रिमाइंडर आप सभी के लिए है इस रिमाइंडर को बताने थे पहले आप सभी से रिक्वेस्टे की चैनल को भी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कले ना क्योंकि आपको CS के रिगार्डिंग सारी सारी अपडेट हमारे चैनल बैक टू बैक प्रोवाइड कर देगा अच्छा यह रिमाइंडर क्या है अगर आपको अपना एक्जाम फोर्म फिल करना है तो एक्जाम फोर्म फिल करने के लाद देट 25 सेप्टेमर दोजार तेज है वि दाउट लेट वीड देदोगे तो आप 10 अक्टूबर तक अपप्लाई कर पाओगे अब एक्जम्शन हाईर क्वालिफिकेशन बेसिस पर आप अप्लाई करना चाहते है तो आप 10 अक्टूबर तक अपप्लाई कर पाओगे और अगर आप enrollment services का use करना जाए जिसमें change of medium module या group है इसको करना use करना चाहते हो तो November में start हो कि 20 November दो जाते हैं इसको चाहते हो तो कर लेना late fees के बारे में बहुत सा student पूछते रहे तो मैं आपको बता तो 200 रुपे आपकी late fees रहेगी और एक module के लिए exam देना है कि दो module के देना है आपको पता ही होगा जैसे कि आपने preparation की होगी या अगर आप जुलाई में collection कराई होगे या उसके बाद retention कराई होगे तो आपको एक ही μ道 का exam देने को मिलेगा CS executive क का professional program में चैसे iteration कराये होंगे वैसे आपको exam देने को मिलेगा बहुता student pre examination test के बारे में बात करते हैं और DOP के बारे में बात करते हैं देखो DOP के तो मैंने PDF आपको दे रखी है और pre examination test का mail आएगा mail के बाद ही आप जा सकते हो mail के बाद आपको ICSI Google phone तो आप पर examination test के लिए जा सकते हो बाकि इसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कार आती है comment box खुला है comment करके आप पता ना thank you friends अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके जरू से चनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो आपका लेना क्योंकि आपको CS की regarding सारी update हमारा चनल देगा आपसे हम मिलें अगरे वीडियो में बाबाई